हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं Amit Talda, आपका फ्रेंड, फिलोसोफर एंड गाइड। चलिए स्टार्ट करते हैं। काफ़ी बच्चे एक ही सवाल पूछ रहे हैं कि सर अब ये पाँच महीनों में क्या करें, पाँच महीनों में क्या करें, ठीक है। तो हर अलग अलग सिचुएशन को मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूं। वीडियो थोड़ा लंबा होगा, पेशेंस है तो देखें, नहीं तो वीडियो बंद कर दें, ठीक है। शॉर्टकट में कोई काम होता नहीं है, क्योंकि मैं अलग अलग कैटेगरी के बच्चों को एड्रेस कर रहा हूं। एक ही टॉपिक पे दस अलग अलग वीडियो में नहीं बना सकता, तो वन फॉर ऑल है, ठीक है। तो पेशेंस है तो आप देखिए, नहीं तो आप फास्ट फॉरवर्ड करके देखिए, जैसा भी आपको देखना है देखिए, बट वीडियो लंबा होगा, पहले मैं डिस्क्लेमर दे दे रहा हूं, ठीक है। चलिए, तो अलग अलग सिचुएशंस हैं। सबसे पहला सिचुएशन है कि आप करंटली जीरो पे हो, ठीक है। जीरो पे हो मतलब जो काफी बच्चे पूछते हैं ना, सर फ्रॉम स्क्रैच अगर हम पढ़ रहे हैं तो क्या पॉसिबल है, फ्रॉम स्क्रैच, फ्रॉम स्क्रैच। तो ये है फ्रॉम स्क्रैच कि अगर आप पहले नहीं पढ़ चुके हो या पढ़े भी हो तो वो ऑलमोस्ट जीरो है, और अब आप जून में क्या कर सकते हो या आपके लिए क्या अच्छा है या क्या आप कर पाओगे क्या नहीं कर पाओगे, ये हम डिस्कस करेंगे। तो अगर आप अभी जीरो पे है, कॉन्सेप्चुअली आप जीरो पे हो, ठीक है, तो पहला ऑप्शन है आप सिंगल ग्रुप दे सकते हो जून 21 में, फाइव मंथ्स है आपके पास, या सेकंड है बोथ ग्रुप भी आप दे सकते हो, ठीक है, दे सकते हो, देना है कि नहीं दैट्स अ डिफरेंट थिंग, ठीक है। तो ये मैं जो रिजल्ट अवेटिंग है फाउंडेशन वाले बच्चे हैं उनके लिए नहीं बता रहा हूं, ये एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स के लिए बता रहा हूं, ठीक है, मिस इंटरप्रेट नहीं करना है इसको, ठीक है। तो आप एग्जिस्टिंग स्टूडेंट हो, रिपीटर हो, और आपको आप ये सिचुएशन में अगर हो तो मेरे हिसाब से सिंगल ग्रुप आपके लिए प्रेफरेबल है, क्योंकि पांच महीने में from scratch both groups possible नहीं है, पॉसिबल नहीं, ठीक है। आखिरी तक सिलेबस आपका कंप्लीट नहीं हो पाएगा और आप रिवाइज भी नहीं कर पाओगे, आप टेस्ट सीरीज नहीं दे पाओगे, आप जो फिनिशिंग टच होता है वो दे ही नहीं पाओगे, क्योंकि आपका सिलेबस ही कंप्लीट नहीं होगा अगर आप बोथ ग्रुप के लिए कर रहे हो तो। प्रॉब्लम्स क्या होती हैं? प्रॉब्लम्स हैं, आप टारगेट तो रख लोगे आठ घंटे, दस घंटे, बारह घंटे, पर वो प्रैक्टिकली आज से लेके पूरे पांच महीने कंटिन्यू रहता नहीं है। बीच बीच में आप प्रॉब्लम्स फेस करोगे, बीच बीच में आप डिमोटिवेट हो जाओगे, फिर आप अगर अटेम्प्ट दे चुके हो तो रिजल्ट आएगा। तो थेरोटिकल प्लानिंग में और एग्जीक्यूशन में बहुत बड़ा गैप होता है और इसीलिए बोथ ग्रुप पॉसिबल नहीं है। नुकसान क्या होता है कि जो अच्छा खासा आज से लेके प्लान करके आप एक ग्रुप पास हो सकते हो, अच्छा खासा एक ग्रुप आराम से पास हो सकते हो प्लान करके, वो भी आपका नहीं हो पाएगा। ये डाउन साइड है अगर आप जबरदस्ती ट्राई करने के लिए करोगे, काफी बच्चे ट्राई करने के लिए करते हैं, उनको ही कह रहा हूं। तो अच्छा खासा सिंगल ग्रुप अच्छे से आप पास हो सकते हो, वो अपॉर्चुनिटी भी आपकी जा सकती है, क्योंकि आप बोथ ग्रुप में हो सकता है दोनों में फेल हो जाओ, कि बर्डन इतना बढ़ जाता है उतना आप कोप अप नहीं कर पाते हो, कॉन्फिडेंस लेवल ही नहीं रहती है क्योंकि आप रिवाइज ही नहीं कर पाते हो, राइटिंग प्रैक्टिस ही नहीं कर पाते हो, तो बहुत ही कम कॉन्फिडेंस में बोथ ग्रुप निकालना पॉसिबल नहीं होता है, ठीक है। तो इसलिए अगर आप फ्रॉम स्क्रैच वाले हो तो आपके लिए बेटर है आप सिंगल ग्रुप करो, आराम से आप कर सकते हो, तीन या चार सब्जेक्ट्स होंगे मैक्सिमम, तो आप आज से पांच महीने में आराम से पढ़ सकते हो, विथ क्लासेस भी पढ़ सकते हो। फ्रॉम स्क्रैच है ना, सेल्फ स्टडी भी कर सकते हो, क्लासेस के साथ भी कर सकते हो, एक ग्रुप पॉसिबल है, ठीक है। तो उसमें आप, क्योंकि चार ही सब्जेक्ट्स हैं या तीन सब्जेक्ट्स हैं, डिपेंडिंग अपॉन आप ओल्ड सिलेबस में हो, न्यू में हो, जो भी लेवल पे हो, ठीक है, तीन या चार सब्जेक्ट्स होते हैं। तो उसमें आप क्या कर सकते हो, क्योंकि आपके तीन या चार ही सब्जेक्ट्स हैं, आप डेली सारे सब्जेक्ट स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है, डेली सारे सब्जेक्ट स्टार्ट कर सकते हो। वन आवर पर सब्जेक्ट से आप स्टार्ट करो, वन आवर पर सब्जेक्ट से स्टार्ट करो, ग्रेजुअली इंक्रीज करो, क्योंकि अभी अभी एग्जाम हुए हैं या अभी अभी न्यू ईयर हुआ है, तो अभी आप इतने मूड में नहीं हो, इतना बड़ा शेड्यूल आप अभी से फॉलो नहीं कर पाओगे, तो थोड़ा थोड़ा बढ़ाते जाओ। टू स्टार्ट विथ एक घंटा रखो, एक घंटे के नीचे तो पॉसिबल नहीं, एक घंटा रोज पढ़ो, फिर ग्रेजुअली उसको वन एंड हाफ आवर करो, तो टोटलिटी में वो साढ़े चार पांच घंटे हो जाएगा, और फिर इवेंचुअली दो घंटे पर सब्जेक्ट आप उसको करो, तो छह सात घंटे आपका वो शेड्यूल बन जाएगा, ठीक है। ग्रेजुअली फिर अपने आप होगा, मेन दिक्कत स्टार्ट में ही होती है, ठीक है। तो टू स्टार्ट सिंपल रखो, वन आवर पर सब्जेक्ट, ठीक है। तो आप ऐसा सिंगल ग्रुप का स्टार्ट कर सकते हो, एक घंटा आप क्लासेस भी देख सकते हो, फिर पंद्रह बीस मिनट सेल्फ स्टडी कर सकते हो, तो थोड़ा वही डेढ़ घंटे से स्टार्ट करना पड़ेगा अगर आप क्लासेस के साथ स्टार्ट कर रहे हो, क्योंकि क्लासेस में आपको कम से कम एक घंटा तो क्लास देखना ही पड़ेगा रोज, और उसको फिर दस पंद्रह मिनट खुद भी रिवाइज करना पड़ेगा। तो वन एंड हाफ आवर से आप स्टार्ट करो अगर आप विथ क्लासेस स्टार्ट कर रहे हो, सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो वन आवर से भी स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। तो क्लियर है, फ्रॉम स्क्रैच हो, सिंगल ग्रुप हंड्रेड परसेंट पॉसिबल है, आप अच्छे से आराम से पास कर सकते हो, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। अगर आप आज से स्टार्ट करते हो तो डिस्क्लेमर दे देता हूं, आराम से पास कर सकते हो तो चलो बाद में स्टार्ट करेंगे, ऐसा भी नहीं है। आज से स्टार्ट कर रहे हो तो ही मैं सारी चीजें बता रहा हूं। तो आज से अगर आप डिसिप्लिन वे में स्टार्ट करो, एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटा पर सब्जेक्ट अगर आप स्टार्ट करते हो तो आप आराम से सिंगल ग्रुप क्लियर कर सकते हो। इतना इनफ टाइम है, with writing practice, with revision आप अच्छे से कर लोगे, बट बोथ ग्रुप पॉसिबल नहीं है, ठीक है। क्लियर है पहला सिचुएशन। अब आते हैं सेकंड पे, जो बीच में लटके हुए हैं। एक ग्रुप प्रिपेयर्ड है, पास भी हो सकता है, पास नहीं भी हुआ है, लेकिन प्रिपेयर्ड है, क्लासेस हो चुकी हैं, पहले अपीयर हो चुके हो, तो उसमें सिर्फ रिवीजन बाकी है, नया कुछ भी बाकी नहीं है, ठीक है। ऐसा मैं अजम्पशन ले रहा हूं कि अभी आपका एक ग्रुप या तो पास है या पास नहीं भी है, तो आपके तरफ से पूरे एफर्ट आपने दे दिए हैं, आपके तरफ से आपकी सारी क्लासेस हो गई हैं, सारी पढ़ाई आपकी हो गई है, उसको सिर्फ आपको आखिरी में रिवाइज करना है, ऐसी सिचुएशन में हो, ठीक है। एक ग्रुप हो चुका है, अब जो दूसरा ग्रुप बाकी है वो आप करना चाहते हो, ठीक है। तो सिंगल ग्रुप आपका हो चुका है, अब आप ऑब्वियसली सिंगल ग्रुप तो नहीं दोगे, एक ग्रुप जो हो गया वही एक ही ग्रुप दे दोगे तो कोई मोटिवेशन नहीं होगा आपके लिए पढ़ने के लिए। आप दो तीन महीने वेस्ट कर लोगे, फिर से आखिरी एक डेढ़ महीना पढ़ोगे, फिर से वही गलतियां दोहराओगे और फिर से रिजल्ट सेम आएगा। तो आपको अब क्या करना है, बोथ ग्रुप मतलब देना है, मतलब एक ग्रुप और ऐड करना है। तो अगर आप फर्स्ट ग्रुप दे चुके हो, पास हो चुके हो या जो भी है, तो आप बोथ ग्रुप के लिए दो। सेकंड है तो, तो भी बोथ ग्रुप, ठीक है। यानी आपको एक ग्रुप और एक्स्ट्रा पढ़ना चाहिए और इतना समय है आपके पास कि एक ग्रुप आप एड ऑन कर सकते हो। तो आप सेम सिचुएशन में हो, ऊपर जो मैंने आपको बताया सेम ही सिचुएशन में आ जाओगे। आपको चार या तीन सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं, विद क्लास या सेल्फ स्टडी आप पढ़ सकते हो। तो आप एक घंटा पर सब्जेक्ट से स्टार्ट करो, पर सब्जेक्ट एक घंटा आप स्टार्ट करो कंसेप्चुअल ऑर्डर में, या लेक्चर्स लिए हैं तो लेक्चर्स वाले आपको सब गाइड करते ही हैं कैसे स्टार्ट करना है, क्या करना है। तो आप एक घंटा पर, पर सब्जेक्ट से स्टार्ट करो, ग्रेजुअली फिफ्टीन ट्वेंटी डेज में आपका धीरे धीरे टाइम बढ़ेगा, धीरे धीरे आपका इंटरेस्ट डेवलप होगा। प्रॉब्लम सिर्फ यही है आप अभी स्टार्ट नहीं कर पाओगे। स्टार्ट न करने के बहुत सारे बहाने आपके पास, वो बस आपको उससे दूर रहना है, फटाफट स्टार्ट करना है। इतना छोटा टारगेट रखना है स्टार्ट करने का कि आपको प्रॉब्लम ना हो, आपका माइंड आपको रीजंस न दे। तो एक घंटा पर सब्जेक्ट आपको पढ़ना है, ठीक है। तो इसमें भी सेम आपको सब करना है, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं। फिर है कि सर आप बोथ ग्रुप दे चुके हो या बोथ ग्रुप वही अपीयर हो चुके हो, आपकी पढ़ाई हो गई है, अब हम क्या करें? तो फिर से आप अगर आपका तो वेटिंग फॉर रिजल्ट है अगर आप, तो आपको रिजल्ट के लिए वेट करना चाहिए। डिपेंड करता है आपके पेपर्स कैसे गए, पेपर अच्छे नहीं गए हैं, आपको पता है कि रिजल्ट क्या आने वाला है, तो आप वेट मत करो, रिवीजन चालू कर दो। अब इसमें क्या है, आपको नया कुछ भी नहीं पढ़ना है, पढ़ा हुआ है ऑलरेडी, थोड़ा बहुत हल्का फुल्का तो सबका बाकी रहता ही है, तो वो भी आप कवर अप कर लेना इस बार, और आपको बोथ ग्रुप ही देना है, ठीक है। अब इसमें काफी बच्चे रहते हैं, सर हमको कुछ पढ़, नया पढ़ने के लिए नहीं है, सर हम कोई कोर्स कर लें क्या, हम कोई सर्टिफिकेट कोर्स कर लें क्या? तो ये सब मत करो, पढ़ाई निपटाओ, फिर से नहीं तो सेम गलतियां रिपीट होंगी, फिर से आपको वही लगेगा कि मुझे टाइम नहीं मिला, टाइम वेस्ट भी करना है, फिर आपको ये भी रीजन देना है कि टाइम नहीं मिला, तो ये क्यों कर रहे हो? एक्सपीरियंस हो ना अब तो, तो गलती रिपीट मत करो। रिजल्ट अगर अच्छा नहीं आने वाला है तो आप पढ़ो, या एक ग्रुप अच्छा गया है, एक ग्रुप में ही टेंशन है, तो वो एक ग्रुप जो टेंशन वाला है वो आप स्टार्ट कर लो, ठीक है, पढ़ाई स्टार्ट कर लो, ठीक है। तो इसमें अगर आप बोथ ग्रुप स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है, बोथ ग्रुप स्टार्ट कर रहे हो अगर, तो आप दो दो राउंड में स्टार्ट कर सकते हो। एक ग्रुप आप दो महीना करो, ठीक है, तो सेम <clears throat> दो महीने में आप टारगेट रखो जनवरी फरवरी, और फिर सेकेंड ग्रुप जो है फिर वो भी दो महीना आपको मिलेगा, मार्च और अप्रैल, ठीक है, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, ऐसे आप रिवीजन करो, आपको सिर्फ रिवाइज करना है, ठीक है। तो इसमें भी आप same one hour per subject, two hour per subject, ऐसा आप लॉजिक लगा सकते हो क्योंकि आपको रिवाइज करना है। इसमें वही जो सब्जेक्ट आपका अगर लेंदी है, टैक्स लेंदी है, दो तीन सब्जेक्ट लेंदी है, कंपनी लॉ लेंदी है, तो थोड़ा टाइम ज़्यादा दो। कोई छोटा सा सब्जेक्ट है, एस एल सी एम है या कोई छोटा सा सब्जेक्ट है, बहुत ज़्यादा डेप्थ नहीं है उसमें, बहुत ज़्यादा सिचुएशन नहीं है, पेपर ठीक ठाक आता है, तो उसको टाइम आप कम दो। तो आपको minor adjustment half an hour की करनी पड़ेगी, कहीं टाइम कम करना पड़ेगा, कहीं टाइम थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा, डिपेंडिंग अपॉन कि आपके लिए वो सब्जेक्ट ईजी है, टफ है, लेंदी है, आपके लिए क्या है। तो टफ लेंदी जो भी आपको लगते हैं उनको थोड़ा टाइम ज़्यादा दो, और जिसमें आप कंफर्टेबल हो, जो आपको ईजी लगता है, जो आपको लगता है आप आराम से कवर कर लोगे, उसको थोड़ा टाइम कम दो, ठीक है। तो क्योंकि आपके पास दो ही महीने हैं, इसलिए यहाँ पे टाइम थोड़ा ज़्यादा देना पड़ेगा। दो महीने में अगर ये फर्स्ट ग्रुप की रिवीजन कंप्लीट नहीं हुई तो सेकेंड ग्रुप के प्रॉब्लम हो जाएंगे, फिर आपको वो लास्ट मंथ जो मई महीना है वो पूरा रिवीजन और उसके लिए नहीं मिल पाएगा। इसलिए ये जो सिचुएशन है बहुत क्रिटिकल है। आज से स्टार्ट करो, प्रॉपर डेढ़ घंटा दो घंटा स्टार्ट करो, फरवरी एंड का टारगेट रखो कि एक ग्रुप पूरा रिवाइज हो जाना चाहिए। आप कोई सिलेक्टेड चार सब्जेक्ट्स भी अपने हिसाब से कॉम्बिनेशन में डिसाइड कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रैक्टिकल थ्योरी लोग बहुत सारे दिमाग लगाते हैं, वो भी आप कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है, बट चार सब्जेक्ट आपको मिनिमम लेने हैं, मिनिमम चार सब्जेक्ट लेने हैं, ठीक है। तो दो महीने में आप चार सब्जेक्ट निपटाओ और फिर बचे हुए जो भी तीन या चार सब्जेक्ट्स हैं वो आप अप्रैल और मई, सॉरी, मार्च एंड अप्रैल में निपटाओ, और फिर मई महीने में आपको पूरे आठों सब्जेक्ट या सातों सब्जेक्ट की रिवीजन करनी है, ठीक है। तो ये मेरे ख्याल से आपके लिए सही रहेगा। तो अगर आप ऑलरेडी पढ़ाई आपकी हो चुकी है, जो कि ओल्ड सिलेबस के बच्चे हैं, बोथ ग्रुप हो चुके हैं बट पास नहीं हो पा रहे हैं, तो ऑब्वियसली आपको बोथ ग्रुप ही देना है, सिंगल ग्रुप पे डाइवर्ट नहीं होना है। जो भी बचा कुचा है आप कवर अप करो, भले उसके लिए पंद्रह से बीस दिन अलग से रखो, ऐसा भी आप कर सकते हो। थोड़ा थोड़ा टाइम इसमें से कम कर लो, जो कवर अप नहीं हुआ है, काफी चैप्टर्स आपके छूटे हुए हैं, काफी टॉपिक्स आपको नहीं आते, वो दस पंद्रह दिन उसके लिए रखो, कवर अप कर लो और फिर रिवीजन स्टार्ट करो, वो भी चलता है, ठीक है, क्योंकि आपकी क्या सिचुएशन है आपको पता है, ठीक है। तो ये है मेरे ख्याल से अलग-अलग सिचुएशन के हिसाब से आपको क्या करना है। सिंपल शेड्यूल है, अभी आपको सिर्फ स्टार्ट करना है। स्टार्ट करने में अगर आप बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस लाओगे तो आप स्टार्ट ही नहीं करोगे, ये बात समझो। शेड्यूल्स में बहुत अच्छे से बना के दे सकता हूं, बट वो अभी इसकी सही सिचुएशन नहीं है। अभी ऑब्जेक्टिव क्या है? अभी ऑब्जेक्टिव है कि आपको पढ़ाई सिर्फ स्टार्ट करनी है। अगर आप अभी आठ आठ दस दस घंटे के शेड्यूल बनाओगे तो आप स्टार्ट ही नहीं कर पाओगे, वही माइंड आपको डाइवर्ट करेगा, डिले करने के लिए कहेगा। तो सिंपल रखो, तीन से चार घंटे का टारगेट रखो। मेरे हिसाब से तीन से चार घंटे आप पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हो, उसके लिए बहुत ज़्यादा एक्सक्यूजेज आप अपने आप को नहीं दोगे। तो तीन घंटे चार घंटे वन आवर पर सब्जेक्ट लेके आप स्टार्ट करो और मेरी बात मानो पंद्रह से बीस दिन में अपने आप टाइम बढ़ जाएगा। बस आपको एक रिदम की जरूरत है, आपको एक रेगुलरिटी की जरूरत है, वो 10-15 दिन में 20 दिन में आ जाती है। तो जनवरी के एंड तक ही आप खुद ही महसूस करोगे कि आपका टाइम बढ़ गया है, डबल हो गया है, ठीक है, तो वो अपने आप होते जाएगा, ठीक है। इसके अलावा जो भी है, इसके अलावा, ठीक है, काफी बच्चे बिना वीडियो देखे कमेंट्स में पूछ रहे हैं तो मैं उनको जवाब नहीं दूंगा। जो सिचुएशंस मैं कवर अप कर चुका हूं वो मैं उसका जवाब नहीं दूंगा, मैं पोलाइटली आपको लिखूंगा कि प्लीज वॉच द वीडियो, ठीक है, तो ध्यान देना। तो इसके अलावा कुछ है, कोई सिचुएशन मैंने इसमें नहीं कवर किया, आपकी कोई टिपिकल सिचुएशन है, आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, कमेंट में आप पूछ सकते हो, ठीक है। थैंक यू सो मच, और शेयर जरूर करिएगा ताकि लोग पढ़ाई स्टार्ट करें, टाइम वेस्ट ना करें। वीडियो लाइक करना अगर अच्छा लगा हो, ठीक है। Thank you so much.